नमस्कार मित्रों आप सेभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे शूटूप चैनल स्टेडी बिट लखनू में आपका हादिक स्वागत है दोस्तों आप सेभी के लिए हाई कोर्ड की तरब से उत्रपर पुलिस बढ़ती हैं प्रोनर बोर्ड की तरब को लेकर बहुत बड़ी खबर आ रहे हैं 49,500 आसर्ट परो की वेकेंस्टी को लेकर और 77,000 2016 की दरोगा भरती को लेकर बहुत बड़ी खबर आ रहे हैं तो इस वीडियो को सुरुष अंतर तक जरूर देखी गया है और साथी साथ चैनल पे नहीं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब पर के बेला इकन को जरूर दबा दीजिए गा जिससे कि आप हमारी नई वीडियो का नोट्पी के सथ सबसे पहले पासेंगे तो चलिए साथी में वीडियो को स्टार करते हैं आज की ताजा खबरों के साथ ठीक है तो आई यहां विद्पूरूब के साथ आपको खबर दिखाने वाले हैं क्या हुआ है साथ यहां पर आप देख सकते हैं आज की ताजा खबर दरोगा भरती में अनीमितता पर जवाब तलब चैन परड़ाम याज के कि नरड़े पर निरभर करेगा यहां पर साथ साथ आप देख सकते हैं हाई कोट ने सिविल पुलिश में उपनिरिशक और पियसी प्लाटून कमांडर तथा फायर बिग्रेट की परती में अनीमितता की सिकायत को लेकर दाखिल याजिका पर जवाब तलब किया है कोट ने राज्य सरकार और पुलिश भरती को एक मां में जवाब दाखिल करने का नरदेश दिया है और वहीं पर आस्तोस तरह सहित दोसो अभियातियों की और से दाखिल याजिकाओं पर नयायमूर्थी यसवंत वर्मा सुनवाई कर रहे हैं याजिकाओं पर वरिष्ट रिवक्ता एंडी सिंग सेखर ने बहसत की है याजिकाओं में कहा गया कि 2016 में पुलिश भरती बोर्ड ने विग्यापन निकाला था लेकिर परिच्छा में 50% अंक वाले अभियारतियों को ही साहिरी की दच्चता परिच्छा में बुलाया जाना सफल पाए गए हैं याजिगण का कहना की तमाम ऐसे अभियारतियों को चैन में सामिल किया गया जिनके बचार प्रस्तिसत से कम आंक थे भरती बोर्ड ने मनमाना तरीका अपनाया जिससे कमाम सफल अभियारतियों प्रक्रिच्छा से बाहर हो गये हैं कोड़ ने सरकार और को अपनी स्थित पर्ष्ट करने के लिए कहा है ठीक है तो इतनी खबर थी जो है 2016 की भरती को लोग है और साथ साथ हम आपको बता रहेने चाहते हैं आपकी उन्चाज़ार पांसो अशट परो की बैकेंसी का रियल्ट जो है मार्च के लाश्ट वीक तक आएगा ठीक है आप है ठीक है तो यहीं वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं मिलते हैं के लिए वीडियो में जनकरी के साथ नहीं खबर के साथ थैंक्यू फार्वासिक में वीडियो जुच